नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय पाल सिंह और आज हम लोग बैठे हैं हमारे महान गायक, हमारे महान छविकर्ता श्रीमान प्रताप सिंह जी। मैं इनका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे।
नमस्कार, जय बाबारी, राम राम सा। मैं Partap Singh Soniyana, मेरे पिताजी का श्रीमान मोहन सिंह जी, निवासी सोनियाणा, और माताजी का नाम श्रीमती सीता देवी, निवासी सोनियाणा। पढ़ाई आठवीं तक की मैंने, आठवीं पास की। उसके बाद में होटल में जॉब करने गया और फिर धीरे धीरे संगीत लाइन में जुड़ा। अभी वर्तमान में वो मेरा पैसा है।
आपके पिताजी का व्यवसाय क्या रहा था?
जी, मेरे पिताजी उदयपुर कॉटन मिल में सुपरवाइजर थे।
आप संगीत के क्षेत्र में बहुत अच्छी ख्याति पा चुके हैं। क्या आपका बचपन से ही मोटिव संगीत लाइन में जाना ही था या बचपन में आप कुछ और सोचते थे?
मैं स्कूल में पढ़ाई करता था उस टाइम मेरा मतलब ये संगीत की ओर काफ़ी लगाव था और जब भी स्कूल में कोई फंक्शन होता था, हमारे टीचर लोग बोलते थे और सबसे पहले मेरे को ही खड़ा करते थे। जो भी कोई भी फंक्शन, सांस्कृतिक कार्यक्रम, छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त को कोई भी कार्यक्रम होता था, सबसे पहले मेरे को खड़ा करते थे। उसी टाइम से धीरे धीरे ये संगीत लाइन में मेरे को बहुत ही मतलब अच्छा अच्छा महसूस होने लग गया और उसके बाद में ये लाइन ज्वाइन की मैंने।
अच्छा महसूस होने जी, जब आपकी शुरुआती जब दौर था तब आपको बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ा होगा। वो क्या दौर रहा होगा और क्या समस्याएं रही होंगी, उनके बारे में आप थोड़ा बताइए।
जी, मेरी आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर थी, आ, लेकिन जो मेरी दादी माँ थी उनका बहुत सपोर्ट था हर एक चीज़ में, पढ़ाई से लगाकर कोई भी चीज़ में।
जी।
और जब वो भी गुजर गए थे, जब बहुत सारी परेशानियाँ आई थी और उस टाइम मैं होटल में कमाने गया था और उसके बाद में धीरे धीरे एक दो दोस्त है संगीत प्रेमी मेरे, उन्होंने भी मेरा सपोर्ट किया और मेरे मामा जी है dhul Singh Kadiwal, उन्होंने भी खूब सपोर्ट किया मेरा।
जी। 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 जी जी।
और मेरे को राजस्थान से, राजस्थान में बुलाया अहमदाबाद से और एक दो ऑडियो भी रिकॉर्डिंग करवाई मेरी।
जी। जी।
और भगवान की कृपा से, मातेश्वरी की कृपा से वेलपना माता जी का जो मैंने भजन रिकॉर्ड किया था और मातेश्वरी की कृपा से बहुत ही अच्छी वो कैसेटें चली थी उस टाइम।
जी।
उसके बाद में जब वो कैसेट चली उसके बाद में मैं वापस अपने व्यवसाय, अपने होटल में वापस कार्य करने चला गया था।
जी।
धीरे धीरे वो कैसेट अच्छी पॉपुलर हुई थी और मेरे इधर से सत्संग के भी फ़ोन आते थे तो वो दोनों मैच नहीं हो रहे थे, होटल लाइन और सत्संग।
जी। अच्छा। संगीत का, हाँ।
तो फिर मैंने डिसाइड किया कि दोनों में से एक ही चीज़ करना है।
जी।
तो फिर मैं इधर आया राजस्थान में और मेरे दोस्त है, बहुत ही बढ़िया मेरे मित्र है, जिन्होंने मेरा खूब सपोर्ट किया, मोहन सिंह जी रावत, जो ज्ञानगढ़ नारेली के निवासी है, और महेंद्र सिंह जी काली मंगरी
जी। अच्छा। जी जी।
और एक प्रकाश जी बरार वाले हैं, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया मेरा।
जी।
और मेरे मामा जी का तो मेरे ऊपर आशीर्वाद था ही, लेकिन मेरा कार्य अच्छा चलने लग गया।
जी। जी।
अच्छा मैं मतलब लोगों के दिल में जगह बना सका और आज मैं बिल्कुल खुश हूँ।
जी। जी। आप किस प्रकार की संगीत शैली से प्रभावित हैं?
मैं बिल्कुल सत्संग जो भजन होते हैं,
जी।
बस मेरे को वो ही मतलब पसंद है।
अभी आप सत्संग के अंदर कितने प्रकार के गायन कर लेते हैं?
से चार प्रकार होते हैं, परा पसंती मदा बेकरी।
जी। अभी आप किस गायक से प्रेरित हैं, जिनके गायन को सुन करके आप खुद प्रेरित हैं, प्रोत्साहित होते हैं? वे कौन से गायक हैं जिन्हें आप गुरु के रूप में दर्जा देते हैं, जिन्हें मानते हैं और जिनसे आप खुद को प्रेरित रख के गायन की ओर आगे प्रगतिशील होते हैं?
मेरे फर्स्ट से लगाकर लास्ट तक मेरे मामा जी है, Dhul Singh Kadiwal,
जी। जी।
मैं उनको ही फॉलो करता हूँ।
जी।
उनके कोई भी संगीत, कोई भी भजन जो भी आते हैं, बिल्कुल उनकी जो रहनी करनी, मैं उनको ही मतलब हर एक बात में, और मेरे संगीत के गुरु भी मैं उनको ही मानता हूँ और गुरु है भी सही मेरे।
जी। जी जी। जी। <laughs> एक हमारे सब्सक्राइबर थे, वो उनका भजन के बारे में कह रहे थे, वो दारूड़ी हिल गयो रे, उसके बारे में आप अगर वापस सुना देते हमें कुछ।
कि दारू दुख की खान है मती लगाओ अंग, राजा प्रजा मर गई इन दारू के संग।
जी।
ए दारूड़ी हिल गयो रे, बोतल के लपट गयो रे, मारा छेल बवर ने समझा ले दारूड़ी हिल गयो रे, मारा घर का धनी ने समझा ले दारूड़ी हिल गयो रे। अरे गेले गेले चाल तो नाली में पड़ गयो रे, मारा छेल बवर ने समझा ले दारूड़ी हिल गयो रे। अरे जोधपुर की चुंदड़ी का दामे भर गयो रे, मारा छेल बवर ने समझा ले दारूड़ी हिल गयो रे।
दारूड़ी हिल गयो रे। जी, बहुत ही शानदार प्रस्तुति दी आपने, मैं क्या वाकई काबिल तारीफ है, आपका गायन भी बहुत अच्छा है। आप किसी खेल में रुचि रखते हैं, किसी गेम वगैरह में?
मेरा खेल एक ही है मेरे पसंदीदा, वो है क्रिकेट।
जी, आप क्रिकेट को बहुत पसंद करते हैं।
हाँ, बहुत पसंद करता हूँ।
आपका कोई फेवरेट क्रिकेटर जिसका नाम आप अभी लेना चाहें?
हाँ, मैं युवराज सिंह को बहुत फॉलो करता हूँ।
जी, बहुत। बारह दिसंबर अभी उनका बर्थडे आने वाला है। क्या परिस्थितियां रही आपकी रही आपकी ज़िंदगी में जब आप Partap Singh Soniyana बने?
जी बिल्कुल सत्य बात है। जब मैं छः महीने का था जब मेरी माताजी का देहांत हो गया था और करीबन तेरह साल का हुआ जब आ, मेरे पिताजी लापता हो गए थे कुछ माइंडली प्रेशर के हिसाब से, और फिर मैं होटल में चला गया।
जी। क्या एज रही होगी उस वक्त आपकी?
आ, उस टाइम मेरी एज थी चौदह साल की।
जी।
उस टाइम मैं होटल में गया और बिल्कुल होटल में कार्य किया। फर्स्ट बार होटल में बिल्कुल।
क्या सैलरी देते थे उस वक्त आपको?
जी बिल्कुल, फर्स्ट टाइम मेरी सैलरी थी साढ़े तीन सौ रुपये।
जी।
फिर धीरे धीरे नौ सौ रुपये हुई थी।
जी।
और तीन साल मैंने होटल में काम किया था।
जी।
और उसके बाद में धीरे धीरे जैसे ही मैं काम सीखा तो धीरे धीरे सैलरी भी बढ़ने लग गई थी।
जी।
अच्छा, मैं एक जो इंडियन थाई मैक्सिकन जो कुक बोलते हैं बिल्कुल वो काम करता था मैं।
जी। जी।
और फिर धीरे धीरे वापस संगीत लाइन में राजस्थान में आ गया मैं।
जी। जब आपका पहला संगीत का सपोर्ट था तो वो किसकी ओर से आपके द्वारा हाथ उठाया गया, हाथ मिलाया गया था आपको आगे लाने के लिए? जिस वक्त पहला हाथ जो आपकी ओर बढ़ा था वह हाथ किसका था?
जी बिल्कुल, मेरे मामा जी को मालूम नहीं था कि भाई आ, मेरा भांजा भी गाता है।
जी।
आ, लेकिन आ, मैं उनको देख के काफ़ी चीज़ें सीखा हूँ।
जी।
और जो मैंने बताया कि मेरे दोस्त है मोहन सिंह जी रावत नारेली निवासी और एक महेंद्र सिंह जी काली मंगरी है।
जी। जी। जी।
और जब मैं होटल में था, जब भी गाता था तो बहुत सारे स्टाफ थे होटल लाइन के अहमदाबाद में।
जी।
उनका भी काफ़ी सपोर्ट रहता था कि जहाँ कहीं पे भी सत्संग होती थी, भजन संध्या होती थी, वहाँ पे मेरे को ले जाते थे।
जी। जी जी।
और आगे कोई भी कलाकार आया हुआ हो, लेकिन वो लोग मेरा सपोर्ट करते थे कि भाई एक बंदा हमारे साथ में भी आया हुआ है, इसको एक या दो भजन का मौका दो।
जी। जी। जी।
तो उन्होंने भी मेरा बहुत सपोर्ट किया। वापस राजस्थान में आने के बाद में मोहन सिंह जी, महेंद्र सिंह जी, प्रकाश जी बरार वाले, उन्होंने भी मेरा सपोर्ट किया।
जी।
आ, कोई भी मेरे अगर कमी पेशी होती थी तो वो पूरा करते थे।
जी।
और जहाँ पे भी भजन संध्या होती थी बिल्कुल वो मेरे भेंट भी करते थे पाँच सौ एक रुपये।
जी। जी।
उस टाइम में मैं गाता था।
जी जी।
और पूरी पूरी नाइट गाता था मैं। और धीरे धीरे ऐसे ही मतलब आगे बढ़ता गया, उनका सपोर्ट रहा मेरे साथ में।
जी।
और बिल्कुल आज आपके सामने है।
जी। इस दौर में आपका कितना वक्त लगा था? आप मुझे इसके बारे में थोड़ा प्रकाश डालेंगे इस इस वाक्यांश पे कि आपने कब प्रारंभ किया था और कब से आज तक आप उस संगीत में संघर्ष कर रहे हैं।
नहीं जी बिल्कुल, जब मैं फर्स्ट रिकॉर्डिंग की थी बेलपड़ा माता जी की, अपने जो मंगरे की बहुत ही
जी।
मानी हुई माता जी है।
मानी हुई माता जी है।
जी।
वहाँ की ऑडियो रिकॉर्डिंग की थी मैंने, उसकी सीडी कैसेटें भी निकली थी और उस टाइम साढ़े नौ हज़ार कैसेटें बिकी थी वो।
जी। जी। जी।
और उसके बाद में धीरे धीरे लोग सब जानने लग गए कि भाई वो छोटा बच्चा है, भजन गाता है।
जी। जी।
अहमदाबाद में मेरे को सब बाल कलाकार के नाम से जानते थे।
जी जी।
और फिर धीरे धीरे जैसे ही वो कैसेट निकली उसके बाद में काफ़ी मतलब लोग जानने लग गए।
जी।
और फिर धीरे धीरे कहीं पे भी फंक्शन होता था, सत्संग भजन संध्या होती थी, मेरे को याद करते थे।
जी।
और उस टाइम किसी के पास में मेरे नंबर नहीं भी थे तो अभी महेंद्र सिंह जी है, मोहन सिंह जी है, उनको बोल देते थे वो कि भाई उनको लेके आना है।
जी। जी। और आप उनके साथ जाकर के अपना गायन करते थे?
जी बिल्कुल, मेरे को बिल्कुल होटल लाइन छोड़ने के बाद में ये संगीत लाइन में आया था मैं।
जी।
तो आ, राजस्थान में आते ही मेरे को छः महीने लगे थे।
जी।
जब छः महीना हो गया उसके बाद में मैं खुद मतलब खुद प्रोग्राम लेने लग गया था।
जी। गत वर्ष में आपने सरपंच राजनीति में अपना कदम रखा, जहां आपको पराजय प्राप्त हुई।
जी।
क्या कारण रहा कि आप पराजित हुए?
जी बिल्कुल सही बात है। आ, कुछ तो योग की बात होती है। मेरे को खुशी इस बात की, जितना हार की वो दुख नहीं है उतना मतलब मेरे को ये बात की खुशी है कि मैं एक महीने के अंदर खड़ा हुआ था और मेरे को एक महीने के अंदर मतलब इतने सारे वोट मिले थे और वो हार जीत तो होती रहती है।
जी। जी जी। जी।
और कुछ लोगों ने आ, मतलब चुनाव के टाइम में ये भी बोल दिया था कि भाई प्रताप सिंह तो जीत गया है, तो कई लोग तो वापस मुड़ गए थे, भाई अपना भाई जीत गया है।
जी। जी। जी जी।
आ, कुछ तो वो कमी रह गई थी, आ, जो वोटर्स थे उनको संभालने वाले नहीं थे मेरे साथ में कोई, और जो भी भाई लोग थे वो बिल्कुल किसी को घर से लाने में न ऐसे बिजी थे।
जी। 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 अभी वर्तमान में राजनीति में कौन सी कमियां हैं, कौन से दोष हैं जो अभी चल रहे हैं वर्तमान में, और आप सत्ता में आने के बाद में वे सारे दोष मिटा देंगे या उन कमियों की भरपाई करेंगे या उन्हें साफ कर देंगे, तो वे चीज़ें कौन कौन सी है जो हमारे राजनीति को गंदा बना रही है?
जी बिल्कुल, ऐसी कई सारी अपने गांव में कमियां हैं। जैसे एक तो अपने चिकित्सालय नहीं है, अपने हॉस्पिटल बहुत दूर पड़ता है और कई बार तो अपने साधन भी नहीं मिलते।
जी। जी। जी।
हाँ, यहाँ से करीबन 16 किलोमीटर हॉस्पिटल है जवाजा, तो वहाँ तक अगर मेरे से जो हो सकता है, मेरे पास में साधन है, तो मैं वहाँ तक का मतलब एक रुपया भी खर्चा नहीं लेना चाहता हूँ।
जी। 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 जी जी।
कोई भी ऐसी मुसीबत आ जाती है और ऐसे जो बीमार लाचारी के टाइम पे बिल्कुल मैं मतलब जहाँ तक हो सकता है वहाँ तक पहुँचाने की मतलब कोशिश करता हूँ।
जी। जी। आपकी गुंजाइश जी, कोशिश कर।
और जब अगर सत्ता में आते हैं तो मेरी कोशिश रहेगी कि हमारे जो एंबुलेंस वगैरह होती है, मतलब हमारे गांव में ये चीज़ अवेलेबल होना बहुत ज़रूरी है।
जी। जी। जी।
दूसरी बात है, आ, हमारे बेरोजगारी बहुत है।
जी।
युवा ज़्यादा से ज़्यादा युवा लास्ट लास्ट आठवीं नौवीं क्लास पढ़ के सीधा होटल लाइन चूज़ करते हैं
जाते हैं जी, क्योंकि अन्य कोई रास्ता नहीं होता उनके पास में।
और कोई रास्ता नहीं होता है।
जी।
और फिर होटल में अपनी मजदूरी करके अपने घर का बिल्कुल पालन पोषण करते हैं।
जी।
और ये बेरोजगारी बिल्कुल आ, भगवान करे अगर सत्ता में आए तो बिल्कुल इसका भी कुछ निवारण करेंगे।
जी।
हमारे किसान आप सब देख ही रहे वैसे तो कि भाई हमारे खेती का बहुत मतलब पीछे जा रहा मामला, किसानों का बिल्कुल सपोर्ट नहीं हो रहा है।
जी। जी।
किसानों के लाभदायक कोई चीज आती है तो यहाँ तक पहुँचती भी नहीं है, पहुँच ही नहीं पाती है और वो बीच में ही मतलब पूरी हो जाती है।
जी। पहुंच पहुंच ही नहीं पाती क्योंकि बीच में ही बहुत से हाँ। जी।
पूरी होती कि नहीं होती है, लेकिन इनको मतलब ज्ञात नहीं होता है कि ये मतलब अपने लिए ये नियम आया है और इसका अपने लाभ ले सकते हैं।
जी। लाभ ले सकते हैं। जी।
तो इसके लिए खेती बाड़ी की भी बहुत सारी कमियां हैं।
जी।
अभी तो बारहवीं हो गया अपने यहाँ पे, लेकिन फिर भी आ, बहुत सारी मतलब लड़कियां हैं हमारे गांव की।
जी। जी।
पहले मतलब आठ किलोमीटर दूर पढ़ने जाते जाना पड़ता था।
जी। जी।
तो मतलब समय को देखते हुए कई माँ बाप बस आठवीं हो गया, दसवीं हो गया, अपने गांव तक बहुत हो गया, आगे पढ़ने के लिए नहीं भेजते थे।
जी। जी।
तो उनके लिए भी मतलब जैसे बारहवीं तो हो ही गया है, लेकिन उनके भी कोचिंग के लिए कुछ भी अपने मतलब कर सकते हैं तो बिल्कुल सत्ता आएगी तो जरूर करेंगे उसके लिए भी।
जी। जी। जी जी जी। ये बहुत बड़ी बात है। गांव की नैतिक समस्याओं को समझते हुए हमारे बीच में प्रताप सिंह जी ने जो जवाब दिए हैं, ये वाकई में हमारे लिए बहुत कामगर का, कारगर साबित होंगे। और मैं भी ईश्वर से कामना करता हूं कि आप इन्हीं समस्याओं के साथ में सत्ता में आए और इनमें सुधार कर पाएं। जी, कुछ लोग आपके बारे में कहते हैं कि आप अच्छा गायन कर सकते हैं, आप अच्छे राजनेता नहीं हैं, तो उसके बारे में उन लोगों को आप क्या जवाब देना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, राजनेता तो मैं नहीं हूँ और आ, रही बात गायन की तो वो तो आ, माता सरस्वती की कृपा है।
जी।
राजनीति कोई शौक से नहीं की जाती है।
जी।
जैसे अपने कुछ लगा है कि अपने गांव में ये कमी है और नहीं हो रही है पूरी, और कई लोग आ, मतलब अपना अपना व्यवसाय संभाल के बैठ जाते हैं।
जी। जी। जी।
मैं आ, राजनीति में आता हूँ तो मेरे गांव में जो कमियां हैं बिल्कुल मैं उन पे खरा उतरूंगा, खरा उतरने की कोशिश पूरी करूंगा मैं।
जी। जी। जी।
और कई सारी ऐसी आ, मतलब अनव्यवसाय है तो उनको भी बिल्कुल सुधारने की कोशिश करूंगा।
जी।
और आ, जो खैर विश्वास तो करीब करीब सबको है मेरे ऊपर कि भाई ये बंदा अगर राजनीति में उतरेगा, सरपंच चुनाव में उतरेगा तो ये गांव के लिए अच्छा ही करेगा।
जी। जी।
और मैं बिल्कुल उनकी मतलब जो सोच है उस पर खरा उतरने की कोशिश करूंगा मैं।
जी। जी।
बिल्कुल ग्राउंड लेवल से काम किया मैंने, आ, मतलब ठेठ से जाना, इस चीज गरीबी देखी है और मैं बिल्कुल सबके हालात अपने देखते ही वैसे गांव में रहते हैं तो तो इन सब चीज़ों को मैं जहाँ तक मेरी कोशिश रहेगी कि सबकी दुख पीड़ा को दूर करने की मतलब मेरी कोशिश रहेगी जहाँ तक रहेगी।
जी। जी, आपसे हमारे सब्सक्राइबरों के सवाल पूछूंगा जो हमारे कमेंट बॉक्स में हमें आए। हमारे पायल चौहान जो आ, हमसे कहती हैं कि आप एक शो का कितना चार्ज करते हैं?
जी बिल्कुल, चार्ज की कोई वो बड़ी बात नहीं है। चार्ज जैसे आ, आगे की जो आर्थिक स्थिति होती है, कोई बता देते भाई साहब इतना बजट नहीं है, वो हिसाब से।
जी। जी।
और सबसे बड़ी बात होती है कि मैं प्रेम देखता हूँ।
जी।
अगर प्रेम से किसी ने याद कर लिया तो मैं बिल्कुल एक रुपए की बात नहीं करता हूँ उनसे और निःशुल्क जाता हूँ।
जी। जी जी।
उनकी इच्छा होती है जो कर देते हैं वो, मैं बिल्कुल उसमें खुश रहता हूँ।
जी।
और बजट की बात रहती है, जैसे अपने बोलते बारहमासी सत्संग, जैसे मौत मरगत की, मैं उनमें बहुत ही मतलब आ, कम पेमेंट, मतलब ना की बराबर पेमेंट लेता हूँ मैं।
जी। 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 श्याम जी ब्यावर से वह कहते हैं कि आपको म्यूजिक के अंदर बहुत सी नॉलेज है, बहुत सी जानकारियां हैं, तो आप अपना फेवरेट कोई भजन जो आपको बहुत अच्छा लगता हो, जो आप हमारे साथ साझा करना चाहें।
एक मेरा भजन है फेवरेट, माता थारी डूंगरी पर पानी को तोड़ो, बहुत ही सुंदर भजन है।
जी। जी। थोड़ा आप उस भजन पे प्रकाश डालते हुए थोड़ा गा करके हम लोगों को सुनाएंगे तो।
जी बिल्कुल, और ये भजन भी मेरे मामा जी ने गाया था, बहुत ही सुंदर भजन है, अपनी कुल देवी माता का भजन है।
जी। जी। जी जी।
अरे माता थारी डूंगरी पर पानी को तोड़ो, हाथ जोड़ो ये जगदम्बा अमर राह कले जोड़ो, अमर राह कले जोड़ो।
जी, बहुत ही सुंदर प्रस्तुति। इसी के साथ मैं अब भगवान से उम्मीद करता हूँ, भगवान से दुआ करता हूँ कि आप दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करें, आपका काम दिन ब दिन बढ़ता जाए। ये हमारी तरफ से एक छोटी सी भेंट है आपके उत्तीर्ण भविष्य के लिए। और ये ये थे हमारे साथ में पर, Partap Singh Soniyana. ये अच्छे गायक के साथ में, अच्छे सत्ताधारी के साथ में, अच्छे व्यक्तित्व के धनी लगे मुझे। बहुत ही सुंदर व्यक्तित्व है इनका। मैं खुद भी इनसे बहुत प्रभावित हूँ।
सभी दोस्तों से, सभी महानुभावों से निवेदन है कि हमारे बड़े भाई साहब अजय पाल जी का चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।
और कमेंट में अपने ओपिनियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपके सवाल कुछ प्रभावशाली और संवेदनशील है तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में मेरे Instagram और Facebook का लिंक है, आप वहां जाकर के मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। मैं Instagram Facebook पे बहुत एक्टिव रहता हूं। धन्यवाद।
की बन गई नारी, आप की नाव हमारी।